आपकी पीड़ी को आपके शब्दों में जेन जी कहा जाता है लेकिन मैं आपको अमरित पीड़ी मानता हूँ जिनकी उर्जा अमरुत काल में देश को गती देगी हमारा संकल्प है कि आपकी इस अमरित पीड़ी का हर सपना पूरा हो आपकी पीड़ी को आपके शब्दों में जेन जी कहा जाता है लेकिन मैं आपको अमरित पीड़ी मानता हूँ आप वो लोग है जिनकी उर्जा अमरुत काल में देश को गती देगी आप सभी जानते हैं कि भारत ने 2047 तक विख्षिद देश बनाने का संकल्प लिया है अगले 25 वर्ष देश के लिए आपके भविश के लिए बहुत एहम है हमारा संकल्प है कि आपकी इस अमरित पीड़ी का हर सपना पूरा हो हमारा संकल्प है कि आपकी अमरित पीड़ी के सामने आउसरों की भर्मार हो हमारा संकल्प है कि अमरित पीड़ी के रास्ते की हर बाधा दूर हो जो अनुशासम, फोकस माइंडसेट और कोडिनेशन मुझे भी आपके परफॉर्मंस में दिखा वही अमरित काल के संकल्पों को पूरा करने का आधार है साथ क्यों अम्रत काल की स्यात्रा में आप मेरी एक बात हमेशा याद रखिएगा कि जो करना है वो देश के लिए करना है राष्ट्र प्रधम नेशन फर्स्ट यही आपका गाइडिंग प्रिंसिपल होना चाहिए आप जो भी करें पहले यह सोचें कि इससे देश का क्या फाइदा होगा दूसरा यह कि अपने जीवन में कभी भी विफलता से परेशान नहीं होना है अब देखिए हमारा चंद्रयान भी वो भी तो पहले चांद पर लेंड नहीं हो सका था लेकिन फिर हमने ऐसा रेकॉर्ड बनाया कि चांद के दक्षिणी छोर पर पहुंचने वालों में नंबर बन बन गए इसलिए हार हो या जीत आपको निरंतरता बनाए रखनी है हमारा देश बहुत बड़ा है लेकिन उसे छोटी छोटी कोशी से ही काम्याब बनाती है हर छोटे प्रयास का महत्व है हर तरह का योगदान महत्व पूर्ण है बर नवजवान साथियों आप मेरी सबसे बड़ी प्रात्विक्ता है आप में दुनिया को नेतृत्व देने की छमता है मैंने लाल के लिए से कहा था यही समय है सही समय है यह आपका समय है यही समय आपका वर्देश का भविश्य ताय करेगा आपको अपने संकल्पों को मजबूती देनी है ताकि विक्सित भारत का लक्ष हासिल हो सके आपको अपने ज्यान का विस्तार करना है ताकि भारत की मेधा भारत की मेधा दुनिया को नई दिशा दे सके आपको अपनी शम्ताएं बढ़ानी है ताकि भारत विश्व की चुनोतियों को हल करने में महत्वपुण भूमी का निभा सके झाल